चेन्नई चेन्नई चेन्नई। जी हाँ दोस्तों, आज चेन्नई सुपर किंग्स के बल्लेबाजों ने न जाने क्या खाया था। आज चेन्नई के बल्लेबाज रुक ही नहीं रहे थे दोस्तों। जीटी यानी गुजरात टाइटंस के गेंदबाजों पर ऐसे टूट के पड़े हो जैसे कि कोई भूखा शेर अपने शिकार पर झपट पड़ता है। दरअसल आज चेन्नई की शुरुआत अच्छी नहीं होती अगर साई किशोर ऋतुराज गायकवाड़ का पहले ही गेंद पर कैच नहीं छोड़ते तो। लेकिन उसके बाद देखना क्या था, Rachin Ravindra ने पिछले मैच की तरह ही ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की और काफी जबरदस्त हिटिंग हिटिंग की दोस्तों। 20 गेंदों में उन्होंने केवल छियालीस, बीस गेंदों में छियालीस रन बनाए दोस्तों, और उसमें उनके छह चौके और तीन छक्के शामिल थे। अगर उनके स्ट्राइक रेट की बात करें तो 230 का स्ट्राइक रेट था। उसके बाद अजिंक्य रहाणे कुछ खास नहीं कर पाए, 12 रन पर ही चलते बने। लेकिन उसके बाद आया एक मेन तूफान। जी जी हाँ दोस्तों, उस तूफान का नाम था Shivam Dube. Shivam Dube आते ही पहले ही गेंद पर छक्का लगाकर उन्होंने इरादे स्पष्ट कर दिए कि आज वो सिर्फ मारने के लिए आए। उन्होंने अपनी पूरी पारी में सिर्फ 23 गेंदें खेली और उसमें उन्होंने इक्यावन जोड़ दिए, इक्यावन रन जोड़ दिए जी, जिसमें उन्होंने सिर्फ चौके तो दो ही लगाए लेकिन उन्होंने छक्के पांच लगाए। उनकी पारी का स्ट्राइक रेट था दो सौ इक्कीस पॉइंट चौहत्तर का। आपको इतना ही नहीं दोस्तों, यहाँ पर डैरिल मिचेल भी कुछ खास नहीं कर पाए, 20 गेंदों में 24 ही रन कर पाए। लेकिन यहाँ पर ऋतुराज गायकवाड़ ने भी 36 गेंदों में 46 रन बनाए और उन्होंने भी 5 चौके और एक छक्का लगाया। जिसके बाद यहाँ पर रिजवी रिजवी की बात करें तो ये तो पहला ही मैच खेल रहे थे और उन्होंने भी आते ही पहले ही गेंद पर छक्का लगा दिया। उन्होंने भी सिर्फ 6 गेंदें खेली लेकिन 14 रन बनाकर वो भी आउट हुए। इसके बाद रविंद्र जडेजा की बात करें तो उन्होंने भी 3 ही गेंदें खेली लेकिन 7 रन बना डाले। तो कुल इस तरह से पूरी चेन्नई की टीम ने यहाँ पर 20 ओवर में 6 विकेट के नुकसान पर 206 रनों का की बारिश गिराई। यानी अब अगर गुजरात टाइटंस को ये मैच जीतना है तो जीतने के लिए 207 रन बनाने होंगे और तभी वो ये मैच अपनी झोली में डाल सकते हैं, जो कि इतना आसान लग नहीं रहा है क्योंकि चेन्नई की गेंदबाजी भी इतनी खराब नहीं है कि जितनी 206 रन बनाने के लिए लगती है। तो जल्दी से जल्दी कमेंट करके बताइए कौन सी टीम यहाँ पर आज बाजी मारेगी और अगर गुजरात टाइटंस जीतती है तो उनके तरफ से सबसे बढ़िया स्कोर करने वाले बल्लेबाज कौन रहेंगे। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you और गुड बाय।